हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका English Advantage की online classes में। फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं आपको SBIPO pre 2017 के लिए strategy बताऊंगा, जिसके थ्रू आप इसका सेक्शनल और ओवरऑल कट ऑफ निकाल सकते हैं SBIPO pre का 2017 का। तो ये टॉपर्स strategy है और ये मैं सारी आपके साथ शेयर करूंगा। तो चलिए देखते हैं। देखिए, इसमें आपका 60 मिनट्स आपको टाइम मिलेगा और उसमें 100 क्वेश्चन आएंगे और आपको 100 क्वेश्चंस को इस तरीके से आपको डिवाइड करना है, ठीक है। बाईस मिनट आपको मैथ्स के लिए देना है, बाईस मिनट्स आपको रीजनिंग के लिए देना है और सिक्सटीन मिनट आपको इंग्लिश के लिए देना है। तो इस तरीके से आपको ये टाइम एलोकेशन करना है और इसको यदि आप डिवाइड कर लेते हैं पूरा टाइम को, पूरे सिक्सटी मिनट को यदि आप डिवाइड कर लेते हैं दो राउंड्स में, तो ये बहुत ही अच्छी strategy रहेगी आपके लिए। जैसे फर्स्ट राउंड जो है उसको आप रखिए फोर्टी मिनट्स का, ठीक है, फोर्टी मिनट्स फर्स्ट राउंड इसको आप रखिए और इसमें आप पैंतीस से चालीस क्वेश्चन जो आपको हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी के साथ आ रहे हैं उनको आप करते जाइए, ठीक है। जो भी सेक्शन आपके सामने आ रहा है उसके आप क्वेश्चन करिए हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी के साथ जो भी आ रहा है, और जो नहीं आ रहा उसको सेकंड राउंड के लिए छोड़िए, या बाद में सेकंड राउंड में भी नहीं आता है तो उसको आप अवॉइड करिए जो क्वेश्चन आपको नहीं आ रहा है। लेकिन पहले पैंतीस या चालीस क्वेश्चन ऐसे करिए जो आप हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी के साथ कर सकते हैं सभी सेक्शंस के, ठीक है। ये एक आइडियल सीक्वेंस है कि फर्स्ट आप मैथ करें और इंग्लिश करें, उसके बाद फिर रीजनिंग करें। मतलब इंग्लिश को नॉर्मली आपको बीच में रखना है के और रीजनिंग के, या रीजनिंग पहले करें फिर इंग्लिश करें फिर मैथ्स करें, ठीक है। इंग्लिश को शुरू में नॉर्मली मत करिए या एंड में मत करिए। यदि एंड में करते हैं तो हो सकता है आपके पास टाइम ना बचे और आपके जो अच्छे क्वेश्चंस हैं जो आपको आ रहे थे वो छूट जाएं आपको, तो इसको आप बीच में रख सकते हैं। और सेकंड फर्स्ट राउंड और सेकंड राउंड में इसको डिवाइड करना बहुत ही ज़रूरी है। पहले फर्स्ट राउंड में सारे क्वेश्चंस करिए, पैंतीस या चालीस क्वेश्चन चालीस मिनट में करें आप, ठीक है, हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी के साथ, लेकिन ये होने चाहिए। और ये मैं आपको बता रहा हूँ, ये एक टॉपर्स की strategy है जो टॉपर ने शेयर किया है, उसके अकॉर्डिंग मैं आपको ये बता रहा हूँ, और इससे आपके सारे सेक्शनल कट ऑफ और ओवरऑल कट ऑफ डेफिनेटली आपका निकल पाएगा, ठीक है। अब आ जाइए सेकेंड राउंड में। तो सेकेंड राउंड में ट्वेंटी मिनट्स रखिए और इसमें बारह से बीस क्वेश्चन जो आपने फर्स्ट राउंड में छोड़ दिए थे, जो आपको आ नहीं रहे थे, उनको आप ट्राई करें। और यदि आपको लगता है कि 90 परसेंट एक्यूरेसी के साथ आप इन क्वेश्चंस को कर, कर पा रहे हैं तो डेफिनेटली इन क्वेश्चंस को आप करें सेकंड राउंड में, ठीक है। तो फर्स्ट राउंड में डिवाइड करें और सेकंड राउंड में डिवाइड करें, इस तरीके से इसको करें आप। और ये एक जनरल एस्टिमेशन है, यदि फर्स्ट राउंड में आप थर्टी सेवन स्कोर करते हैं ऊपर या नीचे इससे एक या दो मार्क्स, और सेकंड राउंड में फोर्टीन मार्क्स आप स्कोर करते हैं, तो ओवरऑल आपका फिफ्टी वन, फिफ्टी टू आपका स्कोर बन जाएगा और इसी के आसपास आपका ओवरऑल कट ऑफ जा सकता है। लेकिन ये ये एक स्टैंडर्ड एस्टिमेशन है, ये फिक्स नहीं है, क्योंकि यदि पेपर बहुत ज़्यादा टफ हुआ तो इससे नीचे भी जा सकता है और सरल हुआ तो इससे ऊपर भी जा सकता है, लेकिन ऑन एन एवरेज यही आपका ओवरऑल कट ऑफ रहेगा। तो इस strategy को आप फॉलो करें, डेफिनेटली आपको सफलता मिलेगी।
अब देखते हैं इंग्लिश सेक्शन। ये है इंग्लिश सेक्शन। तो इंग्लिश सेक्शन में आपके जो टोटल क्वेश्चंस हैं वो थर्टी रहेंगे, थर्टी मार्क्स के। और इसमें जो गुड अटेम्प्ट है वो है उन्नीस से चौबीस। उन्नीस से चौबीस आपने अटेम्प्ट किए हैं, छः या सात क्वेश्चन आपने छोड़ दिए तो एक अच्छा अटेम्प्ट माना जाएगा। सेफ अटेम्प्ट ये है, यदि हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी के साथ आपने सिक्सटीन क्वेश्चन किए हैं तो एक या दो क्वेश्चन यदि गलत भी हैं तो भी आपका चौदह पंद्रह आपका स्कोर बन जाएगा और डेफिनेटली आपका सेक्शनल कट ऑफ इसका निकल जाएगा। और एक्स, एक्सपेक्टेड जो कट ऑफ है 2017 का pre का वो 9 से 12 के बीच में एस्टिमेटेड है, क्योंकि 2015 में जो कट ऑफ गया था इंग्लिश का वो 5.75 था और 2016 में 8.75 था। तो डेफिनेटली चूँकि competition टफ हो रहा है, नंबर ऑफ एस्पिरेंट्स बढ़ रहे हैं, इसलिए आपका 9 से 12 के बीच में आपका एक्सपेक्टेड कट ऑफ इंग्लिश का जाएगा। तो इतना आप स्कोर करें, डेफिनेटली आपका सेक्शनल कट ऑफ इंग्लिश का निकलेगा। फर्स्ट राउंड में आपका इंग्लिश का सीक्वेंस ये होना चाहिए कि पहले आप vocab करें क्योंकि ये सरल होती है, उसके बाद cloze test करें, अभी मैं आपको cloze test की टिप्स भी बताऊंगा इसमें। उसके बाद आप डबल फिलर्स करें और उसके बाद आप स्पॉटिंग एरर के क्वेश्चंस करें। तो इस तरीके से आप इसको कर सकते हैं। reading comprehension के जो क्वेश्चंस हैं उनको आप सेकंड राउंड में करें और पैराजम्बल, reading comprehension और पैराजम्बल ये आप सेकंड राउंड में करें। और ये है इंपॉर्टेंट टॉपिक्स आपके reading comprehension के लिए, और यही टॉपिक आपके डिस्क्रिप्टिव इंग्लिश में भी डेफिनेटली आ सकते हैं। साइबर सिक्योरिटी ibps po में लास्ट ईयर आया था और इस बार भी SBI PO pre 2017 में स्लॉट वन में ही आया है। जीएसटी बिल ये आ सकता है, इलेक्टोरल रिफॉर्म, ठीक है, इफेक्ट्स ऑफ डीमोनेटाइजेशन ये आ सकता है आपका, मर्जर ऑफ बैंक्स आ सकता है, पॉल्यूशन ऑफ ग्रीन हाउस आ सकता है, नक्सलाइट मेनेस आ सकता है और इंटरनेशनल रिलेशंस। तो ये सारे हॉट टॉपिक्स हैं और ये आपके डिस्क्रिप्टिव इंग्लिश में और reading comprehension पैसेज में आ सकते हैं। इसलिए इनके बारे में आप द हिंदू न्यूज़पेपर से और डिफरेंट जो मैगजीन्स होती हैं, banking गुरु है, banking सर्विस क्रॉनिकल है, इनसे आप पढ़ सकते हैं इसके बारे में। आ, तो इनको आप पढ़ के जाते हैं तो डेफिनेटली आपका reading comprehension करना आपके लिए थोड़ा सा आसान हो जाएगा। reading comprehension की टिप्स आ, मैं आपको बता रहा हूँ कि किस तरीके से reading comprehension को करना है, ठीक है। और इसको सेकंड राउंड में ही आपको करना है, फर्स्ट राउंड में इसको नहीं करना है, पहले सिंपल जो पार्ट है वो करना है, ठीक है। अब तो यहाँ पर देखते हैं फर्स्ट do the vocab. जो vocab है सबसे पहले तीन या चार क्वेश्चन उसके हैं वो आपको करना है क्योंकि ये शॉर्ट शॉर्ट आपके मार्क्स हैं। उसके बाद नाउ रीड द क्वेश्चंस, उसके बाद आपको पैसेज ना पढ़ते हुए क्वेश्चंस को पढ़ना है, ये एक अच्छी strategy होती है। और फिगर आउट द कीवर्ड्स, जो उसके कीवर्ड्स हैं वो आपको पढ़ते जाना है। क्वेश्चंस में जो कीवर्ड्स आ रहे हैं जैसे इफेक्ट ऑफ जीएसटी है, डीमोनेटाइजेशन है, रिफॉर्म्स हैं, एडवर्स इफेक्ट्स हैं, ठीक है। ये कीवर्ड्स इस तरीके से आपको फिगर आउट करना है, फाइंड आउट करना है। रिसेंट मॉडिफिकेशंस हैं, रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं, डिसइन्वेस्टमेंट है, और इन और इन कीवर्ड के बेस पर फिर आपको उन क्वेश्चंस के आंसर देना है।
फिर आपको पैसेज पढ़ना है और उनके आंसर आपको देना है। गैस वर्क, एस्टिमेशन वर्क बिल्कुल पूरी तरीके से अवॉइड करना है और अपने इंट्यूशन पर, अपनी अंतरात्मा पर आपको भरोसा रखना है। यह है cloze test tips. Cloze test में देखिए, first read at least three lines to have a good idea about the tone of the passage and core issue. मतलब ऐसा नहीं कि आपने एक लाइन पढ़ी और उसका जो फर्स्ट ब्लैंक है उसको आप सॉल्व करने लगे, पहले आप तीन लाइनें पढ़ें cloze test की, जिससे कि आपको आइडिया लग जाए कि वो पैसेज जो है वो किस बारे में है और इसका टोन क्या है, निगेटिव है या पॉजिटिव है और किस तरह के वर्ड्स इसमें आ सकते हैं। ठीक है, चेक ऑल द ऑप्शंस, क्योंकि cloze test के जो ऑप्शंस होते हैं वो काफ़ी क्लोज होते हैं, इसलिए ओवर कॉन्फिडेंट ना बने आप और सारे ऑप्शंस देखें और मोस्ट अप्रोप्रिएट जो ऑप्शन लग रहा है आपको उसी को आप लगाएँ। ठीक है, इसमें बहुत यूज होते हैं see the word combination. Word combination के किस वर्ड के साथ कौन सा वर्ड जा सकता है नेचुरली, किस वर्ड के साथ कौन सा प्रपोजिशन जा सकता है, ये आपको देखना उसमें बहुत ज़रूरी होता है। और यही इसमें चेक किया जाता है cloze test में कि वोकेबलरी की जो इन डेप्थ नॉलेज है वो आपकी चेक की जाती है। ठीक है, see the adjoining word of the blank. Blank के दोनों तरफ के वर्ड देखिए, कौन कौन से वर्ड उसमें हैं, कौन कौन से वर्ड ऑप्शन में हैं और कौन सा वर्ड कंबाइन हो सकता है। गो बाय your intuition, ठीक है, अपना इंट्यूशन देखिए, आपका दिल क्या बोल रहा है कि ये आंसर सही है कि गलत है। यदि सही लग रहा है तो उसको आप जरूर लगाएँ और अप्लाई कॉमन सेंस अप्रोच। देखिए यहाँ पर मैंने एक छोटा सा एग्जाम्पल लिया है कि इसकी, इसके थ्रू मैं आपको एक्सप्लेन कर पाऊंगा कि कैसे आपको सॉल्व करना है। अब देखिए ही वॉज, यहाँ पर आपको एक फिल है ऑफ प्लेइंग फास्ट, यहाँ पर एक फिल करना है आपको और एक यहाँ पर फिल करना है। ठीक है, अब देखिए इन ऑप्शंस में से, अब देखिए ब्लैंक के दोनों तरफ कौन सा वर्ड है। ब्लैंक के इस तरफ देखिए ऑफ लगा हुआ है, तो ऑफ के साथ कौन कौन से वर्ड जा सकते हैं ये आपको देखना है। एक्यूज जा सकता है, इनोसेंट जा सकता है, कंप्लेंट जा सकता है, गिल्टी जा सकता है, प्रॉपर नहीं जा सकता, यानी प्रॉपर इसमें से कट गया। ठीक है, अब दूसरा वर्ड देखिए फास्ट, इधर दिया है फास्ट, तो फास्ट के साथ कौन सा वर्ड जा सकता है। देखिए एक, एक इडियम होता है, एक फ्रेज होता है fast and loose. Fast and loose का मतलब होता है चीटिंग करना, सामने वाले व्यक्ति के साथ ऑनेस्टी ना बरतना बल्कि चीटिंग करना। तो फास्ट के साथ I am hundred percent sure कि लूज वर्ड ही जा सकता है। ठीक है, तो सेकंड में आ जाएगा लूज, और यहाँ पर प्लेइंग की बात हो रही है कि प्लेइंग फास्ट एंड लूज मतलब किसी व्यक्ति के साथ चीटिंग करना। तो यहाँ पर जो वर्ड है थर्ड में वो क्या दिया है, ओपिनियन, थॉट्स, परसेप्शन और नेग्लिजेंस। लेकिन, लेकिन यहाँ पर हम बोल रहे हैं कि उसका, मतलब उसके ऊपर एक आरोप था कि वो चीटिंग कर रहा था अपने डियरेस्ट फ्रेंड्स के साथ, यानी उनके इमोशंस या फीलिंग्स के साथ वो खेल रहा था। ठीक है, तो यहाँ पर सेंटीमेंट वर्ड जो है वो एकदम से अप्रोप्रिएट रहेगा थर्ड में। तो इस तरीके से आपको cloze test को या फिलर्स को करना है। गिल्टी आएगा फर्स्ट में, लूज आएगा सेकंड में, क्योंकि फास्ट एंड लूज एक फ्रेज होता है। गिल्टी के बाद ऑफ आता है तो इसलिए ऑफ के साथ वो चला जाएगा, और हम किसी के सेंटीमेंट्स के साथ खेलते हैं तो इसलिए सेंटीमेंट्स यहाँ पर आ जाएगा। तो इस तरीके से आपको कॉमन सेंस अप्रोच लगाना है और ब्लैंक के दोनों तरफ के वर्ड आपको देखना है, वर्ड कॉम्बिनेशंस देखना है, प्रपोजिशंस आपको देखना है, उनकी मदद से आप cloze test को आसानी से आप सॉल्व कर पाएंगे।
ये है spotting error tips. Spotting error tips में क्या करना है कि हर पार्ट को आपको इंडिविजुअली देखना है। ए पार्ट को पहले पूरा पढ़ें, यदि कोई गलती नहीं है तो फिर आगे बढ़ें, ठीक है। बी में कोई गलती नहीं है तो फिर आगे बढ़ें, सी फिर देखें, सी में गलती है तो लगाएं, नहीं है तो फिर आगे बढ़ें। इस तरह से एक एक इंडिविजुअल पार्ट को आपको एग्जामिन करते हुए आगे बढ़ना है और डेफिनेटली आपको एरर उसमें पता पड़ जाएगी। और ये थोड़े से इंपॉर्टेंट टॉपिक हो सकते हैं, आर्टिकल है, एडजेक्टिव है, वर्ब फॉर्म, ठीक है। वर्ब फॉर्म मतलब आ, किसी जगह नाउन चाहिए तो वहाँ पे एडजेक्टिव लिखा हुआ है, या एडजेक्टिव की जगह नाउन चाहिए, तो ये होती है वर्ब फॉर्म, या वहाँ पर एडवर्ब चाहिए, तो इसके बेस पे क्वेश्चन काफ़ी आते हैं वर्ब फॉर्म, ठीक है, टेंस के बेस पे, और डेफिनेटली अप्रोप्रिएट वर्ड, कि अप्रोप्रिएट वर्ड वहाँ पर कौन सा होना चाहिए। जैसे ये क्वेश्चन मैं पढ़ता हूँ, ही वॉज आस्क्ड, उससे पूछा गया, ठीक है, ही वॉज आस्क्ड, ये पैसिव वॉइस है, इसका मतलब है उससे पूछा गया, तो यहाँ तक ये क्वेश्चन सही है। अब आगे पढ़िए, many times to complete, to के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगी है, तो यहाँ तक ये सही है। The project on the time, देखिए ही वॉज आस्क्ड, उससे कहा गया कि वो प्रोजेक्ट को समय पर ख़त्म करे, तो यहाँ पर एक फ्रेज दिया है ऑन द टाइम जो कि गलत है, इसकी जगह आपको बोलना होगा ऑन टाइम। ऑन टाइम और इन टाइम ये फिक्स फ्रेजेस हैं और इसमें हम किसी भी आर्टिकल का यूज़ नहीं करते हैं। तो यहाँ पर आपकी जो एरर होगी सी, अब सी आप कॉन्फिडेंट है कि सी ही यहाँ पर एरर है तो आगे आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है। तो इस तरीके से आपको स्पॉटिंग एरर क्वेश्चंस को निकालना है। बिकॉज इट वॉज, वॉज सही है क्योंकि पास्ट में ये क्वेश्चन चल रहा है, ठीक है। ऑफ सही है, अटमोस्ट इंपॉर्टेंस, ठीक है, इंपॉर्टेंस की जगह आप इंपॉर्टेंट अगर लगा देंगे तो वो गलत हो जाएगा, क्योंकि इस तरह के फ्रेजेस में हम अटमोस्ट इंपॉर्टेंस मतलब नाउन का ही यूज करते हैं। It was of utmost importance, यहाँ पर आप इंपॉर्टेंट बोल देंगे तो वो गलत हो जाएगा। तो इस तरीके से आपको स्पॉटिंग एरर के क्वेश्चंस करना है। तो इस वीडियो में मैंने आपको strategy बताई है कि SBI PO pre को आपको इस तरीके से हैंडल करना है, इस तरीके अप्रोच करना है, और ये strategy आप अप्लाई करते हैं तो डेफिनेटली आपका सेक्शनल और ओवरऑल कट ऑफ निकलेगा। तो इसलिए कॉन्फिडेंस रही है और पूरी तैयारी के साथ आप exam में जाएं, कॉन्फिडेंट रहें और बिल्कुल कूल रहें exam में, तो डेफिनेटली आपका SBI PO pre निकलेगा। तो ये है मेरे डिटेल्स, और जो भी students SBI PO pre का exam दे रहे हैं उनके पास जो भी क्वेश्चंस हैं या मेमोरी बेस्ड क्वेश्चंस हैं मुझे प्लीज़ इस मेल पर भेजिए। ये ईमेल आईडी है, यहाँ पर आप मुझे सारे क्वेश्चंस भेजिए और मैं उनके आंसर्स अपलोड करूँगा, उनके वीडियो मैं डालूंगा। और ये है English Advantage Group, इसको भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो कैसा लगा आपको ये वीडियो? यदि अच्छा लगा, यूजफुल लगा तो ज़रूर इसको लाइक करें, शेयर करें अपने ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स के साथ और कमेंट करके मुझे बताएं कि कैसा लगा आपको। और यदि आप फर्स्ट टाइमर हैं इस चैनल पर जिसका नाम है English Advantage यूट्यूब चैनल, तो ज़रूर ज़रूर हमारे साथ जुड़ें। आपका बहुत बहुत स्वागत है। इस चैनल को सब्सक्राइब करें और exam ओरिएंटेड कंटेंट्स का फ़ायदा उठाएं। So thank you very much for watching this video and I wish you all the best for your bright future. Thank you.